बिलासपूर उत्तरी भारत में एक ऐसा स्थान है जहां जल, थल और नब दीनों खेलें एक समय में करवाई जा सकती है। केंद्री सूचना एवं प्रसारन, युवा सेवाईं एवं खेल मंत्री अनुराग फाकुर की दूर दश्री सोच के कारण, पूरे भारत वर्ष के साथ हिमाचल की बिलासपूर में भी खेलों का सरवांगन विकास हो रहा है। थिला आदिकारी अधिकारी रवी शंकर ने यहां बात कही। उन्होंने बताया कि इस प्रतीयोगिता में करीब कॉद्धशन के लिए अच्छे संकेत है। उन्होंने का कि इस प्रतियोगिता में खास बात यह रही कि बच्चों को अंतराश्ट्य स्तर की सुविधाओं से लेस इस सिंथेटिक ट्रैक पर दोड़ने का अफसर मिला है। जिला खेल अधिकारी रविशंकर ने सांसद खेल महाकुम्ब के जिला संयोजक बिशाल जगोता और उनकी टीम को बधाई दी। कि जिनों ने ये आयोजन है ये ग्रास उट से शुरू करके शुरू आति जिसकी की है जिससे कि बच्चों को एक मंच प्राप्त हो रहा है। और ये जो आयोजन है ये वा सेवा खेल विभाग बिलासपूर के विभिन करमचारी थे उन्होंने इसमें स्योग दिया और यहाँ पे शिरी विशाल जुगोता जी ने इसका आयोजन करवाई उसके लिए मैं उनको हार्दिक बदाई देता हूं। और आश्य है कि भविष्य में भी आसे आयोजन करवाई जाएं जिसी कि बच्चों को ग्रास उट से त्यार करके उनको राश्य सर के लिए त्यार किया जाएं। जिला बिलासपूर के खेल परिषर लुहनू एक ऐसा स्थान है जहां पर विभीन परकार की प्रतिवक्ता एक साथ करवाय सकती हैं जहां पर जल थल और नभ की प्रतिवक्ता भी करवाय जासकती हैं। आयोजेक शीरी विशाल जी गोतेजवारा कहा गया कि भविश्य में इसके आयोजन है वो विभीन प्रतिवक्ता कि आयोजन एक साथ क्यालूर परिसर बिलासपुर में करवाए जाएंगे उसके लिए भी में उनका धन्यवादी हूं और हम आशा करते हैं कि हमारा भी भाग और हमारा भी भाग और अन्य जो भी आयोजेक हैं हमार साथ मिलके काम करें ताकि जो यह खेल सांसद महाकुम्भ है इसको एक अच्छे स्थर पे इसका योजन करवाया जाए और भविश्य में इसके जो रिजल्ट हो बहुत ही उत्ता हुँआ हुआ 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 हु लाइव टाइम्स टीवी के लिए बिलासपुर से सुभाष ठाकुर के रिपोर्ट